ग्राहक सेवा केंद्र के संचालक गिरफ्तार। ग्राहक सेवा केंद्र के माध्यम से करोड़ों रुपए की धोखाधड़ी करने के मामले में महिला सहित तीन आरोपियों को पुलिस ने किया गिरफ्तार। पूरा मामला साजा थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले देवकर में संचालित ग्राहक सेवा केंद्र का है, जहां एक महिला समेत तीन संचालकों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। संचालकों के खिलाफ खाताधारकों ने साजा थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई थी। खातादारों की शिकायत पर पुलिस ने धारा 420, 409, 34 भारतीय दंड संहिता के तहत अपराध दर्ज किया था। अपराध दर्ज होने के बाद तीनों आरोपी फरार थे, जिसके बाद पुलिस लगातार पतासाजी कर रही थी। इसी दौरान पुलिस ने तीनों आरोपियों को गिरफ्तार किया, जिसमें ग्राहक सेवा केंद्र के संचालक ओम प्रकाश ताम्रकर, मुकेश ताम्रकर और पूजा ताम्रकर हैं, जिनके द्वारा फर्जी पासबुक जारी करते हुए खाताधारकों के खाते में पैसे जमा कर धोखाधड़ी की गई। मिली जानकारी के अनुसार कुल छब्बीस लाख आठ हजार तिरसठ रुपए का धोखाधड़ी की गई है। बेमेतरा के पुलिस अधीक्षक धर्मेंद्र सिंह ने बताया कि आरोपी खाताधारकों से राशि लेने जमा नहीं करता था। गिरफ्तारी के बाद उसके केंद्र ले जाया गया, जहां पर उनके कब्जे से 1000 खाली पासबुक, तीन लैपटॉप, एक कंप्यूटर, दो printer machine, biometric cash counting machine, thermal printer, scanner के अलावा 250 एटीएम कार्ड सहित अन्य दस्तावेज जब्त किए गए हैं।
ये एक ग्राहक सेवा केंद्र देवकर जो कि एसबीआई से एफिलिएट था और ग्राहकों को सेवा उपलब्ध कराने के नाम पर ये ओम प्रकाश ताम्रकार, मुकेश ताम्रकार और उसकी बहन पूजा ताम्रकार के इनके आईडी लगी हुई है। उसी से इन लोगों ने ग्राहकों का पैसा ग्राहकों को न देकर अपने पास रखा और कई एफडी भी बनाई। इनके पास से 500 एटीएम भी प्राप्त हुए हैं और करीब 5000 इन्होंने पासबुक भी छपवा के रखी थी।